दोस्तों नमस्कार, 13 सितंबर 2022 की महत्वपूर्ण खबरों को देखेंगे। राजस्थान ने इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना आरंभ की है, शहरी गरीबों के लिए, जो 100 दिन के काम की गारंटी देता है। ये मनरेगा से मिलती जुलती योजना है, राजस्थान सरकार ने शुरू की है। गगन स्ट्राइक और पर्वत प्रहार अलग अलग स्थानों पे अभी हाल ही में भारतीय सैन्य अभ्यास हुआ है। तो भारतीय सेना का अभ्यास है गगन स्ट्राइक एक अभ्यास है और दूसरा अभ्यास का नाम है पर्वत प्रहार। इसी से मिलता जुलता पर्वत प्रहार से एक वज्र प्रहार है जो भारत और यूएसए के बीच होता है, द्विपक्षीय अभ्यास है वो। तो इसलिए अंतर पता रहे आप लोगों को, कंफ्यूजन ना हो, पर्वत प्रहार और गगन स्ट्राइक। प्रोजेक्ट सेवनटीन ए ये क्या है? तो एक प्रोजेक्ट है भारत सरकार का सात स्टील्थ फ्रिगेट युद्धपोत निर्माण करने का। इसके तहत दो युद्धपोत इसके पहले लॉन्च किए जा चुके हैं, नीलगिरी 2019 में, उदयगिरी मई 2022 में। अभी तीसरा लॉन्च किया गया है मुंबई में, नाम है तारागिरी, याद रखिएगा तारागिरी। ये स्टील्थ युद्धपोत हैं, बहुत तेज़ी से काम करते हैं, बहुत सुरक्षित रहते हैं। 2015 में इस प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी, प्रोजेक्ट सेवनटीन ए की। कुल सात निर्मित करने हैं, तीसरा ये निर्माण करके लॉन्च कर दिया गया है। और 2022 तक या 2024 तक या 2025 तक ये उम्मीद है कि ये सेना में शामिल कर लिया जाएगा, एकदम तैयार हो जाएगा। तो ये तीसरा है, याद रखिएगा, मझगांव डाक शिप बिल्डर्स इसका निर्माण कर रहा है और तीसरा स्टील फ्रिगेट है ये इस श्रेणी का। इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। एक और जो विशेष बात आपको याद रखनी है वो ये कि I N S Shivalik के बारे में आप जानते हैं, उसमें भी मैक्सिमम जो सामग्रियां हैं, अधिकतम सामग्रियां स्वदेशी इस्तेमाल हुई हैं, लेकिन ये उस श्रेणी में उससे ज़्यादा अच्छा कहा जा सकता है क्योंकि इसमें पचहत्तर प्रतिशत से भी ज़्यादा या पचहत्तर प्रतिशत जो सामग्री है वो भारतीय है, स्वदेशी है। तो अगर हम देखा जाए स्वदेशी के मामले में तो ये I N S Shivalik से ज़्यादा स्वदेशी है, ठीक है। कार्लोस अल्कराज स्पेन के हैं, ध्यान रखिएगा, ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न पूछता है, कहाँ का है? तो स्पेन का खिलाड़ी है, युवा खिलाड़ी है, अभी हाल ही में यूएस ओपन जीत लिया है और इस तरीके से ग्रैंड स्लैम, इस ग्रैंड स्लैम को जीतने वाला दुनिया का दूसरा सबसे कम उम्र का खिलाड़ी हो गया है पीट सम्प्रास के बाद। इसी के साथ स्पेन का दूसरा सबसे कम उम्र का खिलाड़ी हो गया है कोई भी ग्रैंड स्लैम जीतने वाला, राफेल नडाल वो पहले खिलाड़ी थे, वो सबसे कम उम्र के खिलाड़ी हैं कोई भी ग्रैंड स्लैम जीतने वाले स्पेन से। तो ये याद रखिएगा, कार्लोस अल्कराज स्पेन के हैं। इन्होंने कैस्पर रूड जो कि नॉर्वे हैं, नॉर्वे के हैं खिलाड़ी, उनको हराकर US Open badminton US Open tennis tournament जीत लिया है। ए एन शमसीर, ये नाम याद रखिएगा, पूछ सकता है, अभी हाल ही में पूछा था कि विधानसभा अध्यक्षों का नहीं पूछता था, लेकिन अब पीसीएस ये भी पूछने लगा है, तो आप भी उसी तरीके से तैयारी करोगे। तो ए एन शमसीर केरल विधानसभा के अभी हाल में अध्यक्ष बने हैं। फ्रेंच ओपन 2022 जो अभी हमने कार्लोस अल्कराज के बारे में बात की, पुरुष एकल में इन्होंने जीता। महिला एकल का जो खिताब जीता ईगा स्वियातेक ने जीता, जो कि ईगा स्वियातेक दुनिया की नंबर वन टेनिस खिलाड़ी है, रैंकिंग में नंबर वन है, पोलैंड की हैं, ये याद रखिएगा। ईगा स्वियातेक का ये तीसरा ग्रैंड स्लैम खिताब है, ये याद रखिएगा। इन्होंने किसको हराया? ओन्स जेबुअर को हराया, जो कि ट्यूनीशिया की हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।